मित्रों, मैं हूं डॉक्टर परमार और आप देख रहे हैं चैनल Rmp Info। मित्रों, मनुष्य हो या पशु, जब उसके नाक में से खून आता है तो हम घबरा जाते हैं। अगर खून ज्यादा आए तो पशु की मौत भी हो सकती है। तो इस वीडियो में मैंने नाक में से खून आने के कारण और उसके उपाय, उसके सब उपाय बहुत ही अच्छी तरह से बताए हैं, तो वीडियो को पूरा देखें। ओके
मित्रों, नाक से खून आना यानी Nasal Bleeding यानी Epistaxis, इसे नक्सीर, नजला रोग या नाकोड़ा रोग से भी पहचाना जाता है। तो मित्रों, सबसे पहले हम इस नाक से खून आने का क्या कारण है इसे जानने की कोशिश करेंगे। मित्रों, छोटे बच्चे में खेलते खेलते नाक में उंगली डालने से भी इंजुरी होती है और खून आता है। तो मनुष्य में भी, भी कई बार अचानक खून आता है। इसका कारण यह है कि गर्मी के मौसम में नोज के अंदर का भाग यानी म्यूकस मेम्ब्रेन ड्राई होता है और उसमें छोटी छोटी कैपिलरीज होती है, पतली पतली नसें होती है, उसमें से गर्मी से या थोड़ी इंजुरी से भी खून आता है। और तो और मनुष्य में भी बीपी बढ़ने से भी नाक में से खून आता है। खून पतला करने की दवा लेने से भी खून में प्लेटलेट्स की संख्या कम हो जाती है। प्लेटलेट्स की संख्या कम होने से Blood का क्लॉटिंग नहीं होता, Blood का धक्का नहीं बनता और खून बहने लगता है, रुकता नहीं मित्रों। तो ऐसे वक्त मनुष्य में देसी उपाय क्या करने चाहिए? सबसे पहले बर्फ का, ठंडे पानी का सर पे और नाक पर धीरे धीरे छिड़काव करते हैं। नाक के अंदर आइस पैक रखकर थोड़ी देर कर दबा कर रखना चाहिए। कई लोग पीपल के पत्ते का रस निकालकर नाक में ड्रॉप बाय ड्रॉप डालते हैं, इससे भी खून बंद हो जाता है। मित्रों, कई कई बार कोथमीर के पत्ते का रस यानी कोरिएंडर लीव्स का रस नींबू के रस के साथ मिलाकर नाक में पाँच पाँच ड्रॉप डालने से भी खून बंद हो जाता है। मित्रों मित्रों ये हुई मनुष्य की बात। अब हम हमारे पशुओं के बारे में भी जानने की कोशिश करेंगे। तो मित्रों, पशुओं में भी नाक से खून आता है, उसके कई कारण है और अगर खून बंद नहीं हुआ तो पशु को जानलेवा भी हो सकता है। मित्रों, तो अब हम पशु के नाक से खून आने के क्या कारण है ये अब हम देखेंगे। सबसे पहले सबसे पहले पशु को नाक के अंदर कोई इंजुरी हुई हो, ट्रामा हुआ हो, पशुओं में एक दूसरों के साथ लड़ाई करने से भी नाक में इंजुरी होती है।
दूसरा कारण यह भी हो सकता है कि पशु के नाक में नेजल वर्म्स हो या परजीवी हो या पैरासाइट्स हो। इससे क्या होता है कि पशु के नाक के अंदर सूजन आती है और श्वास लेने में तकलीफ भी होती है। नाक में पीला पानी मवाद जैसा डिस्चार्ज निकलता है। पशु को नेजल ग्रैनुलोमा हो जाता है, नेजल ग्रैनुलोमा। तीसरा कारण यह भी हो सकता है कि टॉक्सिसिटी या पॉइजनिंग से भी पशु के नाक में खून आता है। स्नेक बाइट से भी नाक से खून आता है। मेडिसिन की रिएक्शन से भी खून आता है। या मित्रों, कई पशुओं का गर्म मौसम में गर्मी में से भी खून आता है। तो मित्रों, इन Nasal Bleeding की क्या ट्रीटमेंट है? तो सबसे पहले एविल का इंजेक्शन जीट टेन एम एल बड़े पशुओं में और फाइव एम एल छोटे पशुओं में लगाना पड़ेगा। नंबर दो पे इंजेक्शन मेलॉक्सिकन ट्वेंटी एम एल इंट्रामस्कुलर बड़े पशुओं में और फाइव टू टेन एम एल छोटे पशुओं में। नंबर तीन पे पशु को पैरासाइट्स को ख़त्म करने के लिए इंजेक्शन आइवरमेक्टिन टेन एम एल सबकट देना पड़ेगा, यह बड़े पशुओं में देना पड़ेगा। और one two two M L subcut छोटे पशु में यानी भेड़ और बकरी में देना पड़ेगा। अगर पशु को डायरिया हो तो इंजेक्शन सल्फेट्रिम ट्वेंटी एम एल इंट्रामस्कुलर देना पड़ेगा बड़े पशु को, और छोटे पशु को फाइव एम एल इंट्रामस्कुलर देना पड़ेगा। अगर अगर इसके लिए आप टैबलेट सल्फा डिमिडिन के बोलस भी दे सकते हैं, फाइव ग्राम्स की आती है, इसे दो सुबह और दो शाम को दे सकते हैं। वीकनेस में पशु को एक रिंगर सॉल्यूशन की बॉटल भी चढ़ानी पड़ेगी मित्रों। इन्फेक्शन कम करने के लिए कोई एंटीबायोटिक भी लगाना पड़ेगा, सेंटीफोर सोडियम जैसा कोई एंटीबायोटिक भी लगाना पड़ेगा मित्रों। इसके अलावा एक देसी बोलस भी आती है जो हर एक टाइप के ब्लीडिंग को बंद करने में मदद करती है और उसका नाम है स्टिप्लॉन बोलस। यह हिमालयन कंपनी की बोलस है और यह प्रेगनेंसी सेफ भी है। इसका डोज है वन बोलस सुबह और वन बोलस शाम को लगातार पाँच दिन तक यह सामान्य ब्लीडिंग में का डोज है। और अगर ब्लीडिंग ज़्यादा हो तो दो बोलस सुबह और दो बोलस शाम को लगातार चार दिन तक देनी चाहिए। छोटी छोटी बच्चियाँ भेड़ बकरों में इसका डोज आधी बोलस सुबह और आधी बोलस शाम को है मित्रों। तो इस तरह उसकी पूरी ट्रीटमेंट करनी पड़ती है तो आपका पशु एकदम ओके हो जाएगा मित्रों। इतनी जानकारी के बाद मैं यह वीडियो यही पूर्ण करता हूँ। अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, मित्रों को शेयर करें और अभी तक आपने सब्सक्राइब न किया तो सब्सक्राइब भी करें। Thank you, thank you very much. जय जवान, जय किसान, जय हिंद।